दोस्तों स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बिहार के टॉप बड़ी न्यूज को देखेंगे। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से अनुरोध है कि आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें और साथ ही हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज की पहली और बड़ी खबर से। में देखिए बिहार दिवस पर स्कूली बच्चों को सौगात, राज्य के पर्यटन स्थलों पर तीन दिन प्रवेश मुफ्त। जी देखिए बिहार दिवस के अवसर पर इस साल राज्य के बच्चे तीन दिनों तक प्रदेश के महत्वपूर्ण पर्यटन स्थलों के मुफ्त सैर कर सकेंगे। यही नहीं, पटना चिड़ियाघर भी उनके लिए खुले रहेंगे। यहाँ वे तीन दिनों तक मुफ्त प्रवेश कर सकेंगे। साथ ही आम लोग पटना के सिनेमा घरों में चुनिंदा फिल्में मुफ्त में देख सकेंगे। बिहार म्यूजियम के महानिदेशक अंजनी कुमार सिंह की अध्यक्षता में हुई बैठक में यह निर्णय लिया गया है। बैठक में सभी विभागों को अलग अलग जिम्मेवारी सौंपी गई है। बिहार दिवस का आयोजन 22, 23 और 24 मार्च को पूरे प्रदेश में आयोजित होगा। वहीं इस वर्ष यह युवा शक्ति बिहार की प्रगति थीम पर आयोजित किया गया है। पहली खबर में देखिए ऑनलाइन हुआ बिहार में राजस्व रिकॉर्ड, दस रुपए में देख सकेंगे जमीन के दस्तावेज। जी हाँ देखिए राज्य में अब महज दस रुपए में ऑनलाइन जमीन के राजस्व अभिलेख प्राप्त कर सकेंगे। राजस्व एवं भूमि सुधार मंत्री आलोक कुमार मेहता ने सुविधा लॉन्च की है। दस्तावेज को वेबसाइट से डाउनलोड भी किया जा सकता है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि अब सूबे में महज दस रुपये में ऑनलाइन जमीन के राजस्व अभिलेख प्राप्त कर सकेंगे। बुधवार को राजस्व एवं भूमि सुधार मंत्री आलोक कुमार मेहता ने एक समारोह में विधिवत इसकी शुरुआत की है। अब कोई भी किसान या रैयत राजस्व अभिलेखों की डिजिटल हस्ताक्षरित प्रति ए फोर साइज में मात्र दस रुपये में ऑनलाइन भुगतान कर वेबसाइट से डाउनलोड कर सकता है। साथ ही विभाग द्वारा छह माह पूर्व से मानचित्रों की ऑनलाइन उपलब्धता एवं होम डिलीवरी की सुविधा रैयतों की दी जा रही है। राजस्व दस्तावेजों को ऑनलाइन उपलब्ध कराए जाने से किसानों और रैयतों के समय में काफी बचत होगी एवं विभाग के पदाधिकारियों की कार्यप्रणाली में सुधार आएगा। में देखिए एनएच पर 10 फीसदी तक बढ़ेगी टोल दरें। जब देखिए एक्सप्रेसवे और नेशनल हाईवे पर सफर महंगा किए जाने की तैयारी है। आगामी पहली अप्रैल से National Highway Authority of India की तरफ से टोल दरों को बढ़ाया जाएगा। इस बार पाँच से दस फीसदी तक टोल दरों में इजाफा हो सकता है। वहीं टोल दरें बढ़ाने के लिए एनएचआई की परियोजना क्रियान्वयन इकाई काम कर रही है। 25 मार्च तक सभी पीआईओ से संशोधित टोल दरों का प्रस्ताव भेज दिया जाएगा, जिन्हें सड़क परिवहन मंत्रालय की मंजूरी के बाद लागू किया जाएगा। कार एवं हल्के वाहनों के लिए टोल दरें पाँच फीसदी बढ़ेगी और भारी वाहन के लिए दस फीसदी तक बढ़ने की संभावना है।
वहीं देखिए बड़ी खबर में कोयम्बटूर पुलिस द्वारा बिहारियों के लिए हेल्पलाइन नंबर जारी। जहाँ देखिए कोयम्बटूर प्रशासन ने बिहारी मजदूरों की सहायता के लिए हेल्पलाइन नंबर जारी कर दिया है। प्रवासी मजदूर के लिए कोयम्बटूर जिला प्रशासन की ओर से कई फोन और मोबाइल नंबर जारी किए गए हैं। प्रशासन के विज्ञापित में कहा गया है किसी भी समय जरूरत पड़ने पर प्रवासी इन नंबरों पर संपर्क कर सकते हैं। ये नंबर है zero four triple two three double zero nine seven zero, nine four nine eight one eight one two one three, eight one nine double zero double zero one double zero, nine four nine eight one eight one two one two, double seven zero eight one double zero one double zero. बाहरी मजदूर की सुरक्षा के लिए दूसरी व्यवस्था भी की गई है। कहा गया कि सभी नियोक्ता जिन्होंने बाहरी राज्य के श्रमिकों को काम पर रखा है, वे बाहरी राज्य के कर्मियों के लिए विशेष रूप से बनाए गए labour dot T N dot government dot in portal पर अपनी शिकायत दर्ज कर सुरक्षा सुनिश्चित करा सकते हैं। वहीं प्रशासन की ओर से अनुरोध भी किया गया है कि कानून व्यवस्था बनाए रखने के लिए जिला प्रशासन का सभी लोग सहयोग करें। बड़ी खबर में देखिए, बिहार में घर बनाना होगा महंगा, ईंट के बढ़ेंगे दाम, सरकार टैक्स वसूलेगी, जो नहीं देंगे वो बंद होंगे, ईंट भी होगी जब्त। जी देखिए, बिहार में जल्द ही घर बनाना महंगा होने वाला है। राज्य में ईंट के दाम बढ़ने वाले हैं। नीतीश सरकार ने टैक्स नहीं चुकाने वाले ईंट भट्टों के खिलाफ कार्रवाई का मन बना लिया है। उन्होंने एक सप्ताह की मोहलत देते हुए अंतिम चेतावनी दी गई है। इस अवधि में अगर वे टैक्स का भुगतान नहीं करते हैं तो ईंट भट्टे को बंद कर दिया जाएगा। यही नहीं, उनकी तमाम ईंटों को भी जब्त कर लिया जाएगा। इसका सीधा असर आम जनता पर पड़ सकता है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि अब तक राज्य भर में बड़ी संख्या में संचालित ईंट भट्टे टैक्स नहीं चुकाते हैं। ऐसे भट्टे संचालकों पर सरकार सख्ती करने जा रही है। इसके बाद संचालकों को ईंटों पर टैक्स हर हाल में चुकाना पड़ेगा। इसका सीधा असर ग्राहकों पर पड़ेगा। ईंट भट्टा संचालक टैक्स की राशि ग्राहकों से वसूलेंगे। ऐसे में घर बनाने की लागत और महंगी हो जाएगी। बड़ी खबर में देखिए, होली को लेकर 10 मार्च तक पुलिस कर्मियों की छुट्टी पर रोक। जी देखिए, बिहार पुलिस मुख्यालय ने होली को देखते हुए 10 मार्च तक पुलिस कर्मियों की छुट्टी पर जाने पर रोक लगा दी है। विशेष परिस्थिति में ही अवकाश स्वीकृत किया जाएगा। पुलिस मुख्यालय के एडीजी जितेंद्र सिंह गंगवार ने बताया कि होली को लेकर जिलों को विशेष सतर्कता बरतने के निर्देश दिए गए हैं। राज्य के सभी जिलों में अतिरिक्त पुलिस बलों की तैनाती की जा रही है। शांति समिति की बैठक की जा रही है। वहीं जिला स्तर पर पुलिस बलों के साथ दंडाधिकारी, क्विक रिस्पांस टीम, मेडिकल दलों आदि की तैनाती की जा रही है। में देखिए, एनआईसी में टेक्निकल असिस्टेंट के पाँच सौ अंठानवे पदों पर भर्ती। जहाँ देखिए, national information centre ministry of electronics and information technology ने टेक्निकल असिस्टेंट के पदों पर भर्ती के लिए आवेदन आमंत्रित किए हैं। एनआईसी की इस वैकेंसी में कुल पाँच सौ अंठानवे रिक्तियों पर योग्य अभ्यर्थियों का चयन किया जाएगा। योग्य अभ्यर्थी आधिकारिक website N I E L I T dot government dot in पर जाकर ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि एनआईसी की इस भर्ती के लिए रजिस्ट्रेशन प्रक्रिया चार मार्च से शुरू हो रही है। इच्छुक अभ्यर्थी आवेदन के अंतिम तिथि 4 अप्रैल 2023 तक आवेदन कर सकेंगे। रिक्तियों की बात करें तो टेक्निकल असिस्टेंट के तीन सौ तीस पद, साइंटिस्ट बी ग्रुप के इकहत्तर पद, साइंटिस्ट ऑफिसर इंजीनियर के एक सौ छियानवे पद और साइंटिस्ट टेक्निकल असिस्टेंट के तीन सौ इकतीस पद शामिल है। वही शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो साइंटिस्ट बी ग्रुप ए पद के लिए अभ्यर्थियों को इंजीनियरिंग या टेक्निकल में स्नातक होना जरूरी है। वहीं बी लेवल कंप्यूटर कोर्स भी जरूरी है। अन्य पदों की आवेदन योग्यता की विस्तृत जानकारी के लिए अभ्यर्थी पूरा भर्ती नोटिफिकेशन देख सकते हैं। में देखिए, एक अप्रैल से जमीन के रजिस्ट्री कराना इस जिले में होगी महंगी। जब देखिए, मुजफ्फरपुर जिले में एक अप्रैल से जमीन के रजिस्ट्री बढ़े हुई दाम पर होगी। राजस्व निबंधन एवं भूमि सुधार विभाग ने गांव और शहर की जमीन की कीमत का नए सिरे से मूल्यांकन और नई दर निर्धारित करने के लिए एक माह का समय दिया है। आपको बता दें कि मार्च तक की पुरानी कीमत पर रजिस्ट्री होगी। विभाग ने इस आशय का आदेश जारी कर दिया है। सरकार ने जारी आदेश में दर निर्धारण के नए फॉर्मूले के अनुसार जमीन की दर तय करने को कहा है। इसके लिए सहायक निबंधन महानिरीक्षक जन्मुद्दीन अंसारी के जिले का भ्रमण व स्तर निरीक्षण के बाद अधिकारियों के साथ बैठक की है। अब उन्होंने कहा है कि अप्रैल से इसमें 40 से 50 फीसदी बढ़ोतरी की संभावना है। में देखिए, मार्च 2025 से पहले शुरू हो जाएंगे पटना मेट्रो के पांच स्टेशन, आवागमन में होगी सहूलियत। जैसे देखिए, बिहार सरकार के बजट 2023-24 में पटना के विकास की रफ्तार अब और तेज होगी। बजट में शहर में कई प्रोजेक्ट के लिए राशि स्वीकृत की गई है। कई प्रोजेक्ट का विस्तार भी किया गया है। पटना में मेट्रो, वाटर ड्रेनेज सिस्टम, शिक्षा, स्वास्थ्य आदि के क्षेत्रों में अधिक सुविधाएं मिलेगी। सड़कों व फ्लाईओवर के निर्माण से आवागमन में सहूलियत होगी। अगले वित्तीय वर्ष में पहले से चली आ रही शुरू होने वाले नए प्रोजेक्ट पर लगभग दस हजार करोड़ से अधिक राशि खर्च होगी। इसमें विकास की रफ्तार भी को गति मिलेगी। वहीं देखिए, अधिकारियों के मुताबिक पटना मेट्रो के एलिवेटेड ट्रैक का निर्माण कार्य तेजी से चल रहा है। पहले चरण में मार्च 2025 तक Pataliputra bus terminal, zero mile, Bhootnath, Khemnichak और मलाही पकड़ी स्टेशन शुरू हो जाएंगे। इसकी लंबाई पाटलिपुत्र बस टर्मिनल से मलाही पकड़ी के बीच करीब छह किलोमीटर की होगी। में देखिए, बिहार में जल्द ही बंद हो जाएंगे कागजी स्टाम्प, इस दिन से ई स्टाम्प की बिक्री होगी शुरू। जी हाँ देखिए, बिहार में कागजी स्टाम्प बंद हो रही है। नागपुर के प्रेस से कागज पर प्रिंट होकर आने वाले स्टाम्प पेपर की बिक्री बंद हो जाएगी, जिसका सीधा फायदा आम लोगों को मिलेगा। आम लोग अपने जरूरत के अनुसार से स्टाम्प पेपर की खरीद कर सकेंगे, जिसका हिसाब ऑनलाइन रहेगा। वहीं नकली स्टाम्प पेपर की बिक्री पर भी रोक लगेगी। यह सुविधा मद्य निषेध उत्पाद और निबंधन विभाग बनाए जाने वाले नए सॉफ्टवेयर में उपलब्ध कराया जा रहा है। इसलिए अब राज्य में एक अप्रैल से ई स्टाम्प की बिक्री होगी। बिहार में होली पर डीजे रहेगा बैन, हुड़दंगियों पर पुलिस करेगी एक्शन, शराब तस्करों पर पैनी नजर। जी देखिए, होली के मौके पर बिहार में डीजे पर पूरी तरह प्रतिबंध रहेगा और हुड़दंगियों पर कड़ा एक्शन होगा। साथ ही शराब तस्करों पर भी पैनी नजर प्रशासन की है। वहीं देखिए, थानेदारों को अपने क्षेत्र में शांति समिति की बैठक करने को कहा गया है। बिहार के बगहा के एसडीपीओ कैलाश प्रसाद ने कहा कि होली पर्व पर डीजे बजाने पर पूर्णतः प्रतिबंध रहेगा। साथ ही साथ थाना अध्यक्ष अपने अपने थाना क्षेत्रों में शराब कारोबारियों एवं हुड़दंगियों पर पैनी नजर बनाए रखेंगे ताकि किसी प्रकार की विधि व्यवस्था की समस्या उत्पन्न न हो। मासिक अपराध गोष्ठी के दौरान उन्होंने सभी थाना अध्यक्ष को निर्देश करते हुए कहा कि होली व शब बारात से पूर्व अपने अपने थाना क्षेत्रों में शांति समिति की बैठक कर ले और लोगों से प्रेम भाईचारे के साथ होली और शब बारात बनाने की अपील करें। बड़ी खबर में देखिए, पंद्रह अप्रैल से शुरू होगा जातीय जनगणना का दूसरा चरण। जानिए क्या क्या पूछे जाएंगे सवाल। जा देखिए, बिहार में जातीय आधारित गणना का दूसरा चरण शुरू होने जा रहा है। इसको लेकर तारीख तय कर दी गई है। जातीय जनगणना का दूसरा चरण पंद्रह अप्रैल से शुरू होने वाला है। इसको लेकर विभागीय स्तर पर अधिसूचना जारी कर दी गई है। आपको बता दें कि पहले चरण में सभी मकानों की गिनती की गई। यह कार्य इक्कीस जनवरी तक पूरा कर लिया गया है। इसके बाद दूसरे चरण की गिनती भी पंद्रह अप्रैल से शुरू होकर पंद्रह मई तक की जाएगी। सामान्य प्रशासन विभाग की तरफ से जारी अधिसूचना में जिन सवालों का लिस्ट जारी किया गया है उसके मुताबिक परिवार के सदस्य का पूरा नाम, पिता या पति का नाम, परिवार के प्रधान से संबंध, आयु वर्ष में, वही लिंग, वैवाहिक स्थिति, धर्म, जाति का नाम, शैक्षणिक योग्यता, कार्यकलाप, आवासीय स्थिति, अस्थायी प्रवासी स्थिति, कंप्यूटर, लैपटॉप, मोटर यान, कृषि भूमि, आवासीय स्थिति, सभी स्रोतों से मासिक आय शामिल किया गया है। बड़ी खबर में देखिए, पटना समेत प्रदेश के 18 जिलों का तापमान बढ़ा। जहाँ देखिए, राजधानी समेत प्रदेश के मौसम का अलग अलग रंग देखने को मिल रहा है। प्रदेश के दक्षिणी भागों के अधिकतम तापमान में आंशिक वृद्धि हुई है, तो वहीं उत्तरी भागों के कुछ जिलों में तापमान में आंशिक गिरावट भी आई है। पिछले 24 घंटे में पटना समेत प्रदेश के 18 जिलों के अधिकतम तापमान में वृद्धि दर्ज की गई है। चौंतीस दशमलव एक डिग्री सेल्सियस के साथ औरंगाबाद में प्रदेश का सर्वाधिक अधिकतम तापमान दर्ज किया गया है। वहीं मौसम विज्ञान केंद्र के अनुसार होली के दौरान प्रदेश का तापमान सामान्य बना रहेगा। वहीं तापमान में पाँच दिनों के दौरान कोई विशेष बदलाव के आसार नहीं है। इस दौरान पछुआ हवा की गति में आंशिक वृद्धि हो सकती है। बड़ी खबर में देखिए, बिहार के मरीन ड्राइव पर अब चलेंगे पब्लिक ऑटो। अप्रैल से गांधी मैदान से हाजीपुर तक मिलेगी सुविधा, रेट भी हुआ तय। जी देखिए, पटना की खूबसूरती में शामिल मरीन ड्राइव अब लोगों को जल्दी बड़ी सुविधा देने वाली है। अब बिहार को एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए पहले से अधिक सुविधा मिलने वाली है। दरअसल गांधी मैदान से गंगा पाथवे होते हुए दीघा, सोनपुर और हाजीपुर स्टेशन तक अप्रैल माह से ऑटो का परिचालन किया जाएगा। इसका लाभ पटना और गंगा नदी पर रहने वाले लोगों को मिलेगा। इसके साथ ही दीघा, गांधी मैदान, राजपुरल, बोरिंग रोड, पाटलिपुत्र कॉलोनी सहित अशोक राजपथ से सटे बसे कॉलोनी में रहने वाले लोगों को सोनपुर और हाजीपुर आने जाने के लिए स्टेशन गोलंबर जाकर ऑटो पकड़ने की जरूरत नहीं होगी। इन्हें गांधी मैदान या दीघा से ऑटो मिल जाएगा। इसके साथ ही अब लोगों को मरीन ड्राइव पर भी जाने के लिए प्राइवेट गाड़ियों का उपयोग नहीं करना पड़ेगा, बल्कि अब उन्हें यहाँ जाने के लिए पब्लिक गाड़ियां भी मिल जाएंगी। प्रीपेड और शेयरिंग भाड़ा दोनों चलेगा। इसके लिए विभागीय स्तर पर ऑटो चालकों से बातचीत हो रही है। प्रशासनिक अनुमति मिलते ही एक अप्रैल से लोगों को सुविधा मिलने लगेगी।
आज के लिए बस इतना ही। इसी तरह बिहार के डेली न्यूज़ देखने के लिए आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। आज के लिए बस इतना ही। इसी तरह बिहार के डेली न्यूज़ देखने के लिए आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें।